तो आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे factor affecting insurability. Simple कहते हैं Insurability जो होती है, ठीक है, जो इंश्योरेंस की पॉलिसीज होती हैं, ठीक है, उनमें कहते हैं कौन कौन से फैक्टर्स इफेक्ट करते हैं। तो यहाँ आज हम डिस्कस करेंगे लाइफ इंश्योरेंस की पॉलिसी के बारे में, ठीक है, कि लाइफ इंश्योरेंस के में कहते हैं कौन से फैक्टर आपको कहते हैं इफेक्ट कर सकते हैं। यहाँ आप यहाँ आप इन्हें ऐसे भी कह सकते हैं कि जब हम लाइफ इंश्योरेंस की जो पॉलिसी उसे इशू करते हैं, ठीक है, तब हमें हमने कौन से फैक्टर्स को ध्यान में रखना होता है। तो सबसे पहला फैक्टर है एज। जैसे कि आपको पता है कि लाइफ इंश्योरेंस में एज कहते हैं सबसे पहला और सबसे मेन कहते हैं फैक्टर होता है, ठीक है। कहते हैं जब भी आपने लाइफ इंश्योरेंस की पॉलिसी इशू करनी है, ठीक है, देन आपने कहते हैं एज का प्रूफ है, उसे एज के प्रूफ को, ठीक है, उसने लेना होता है अपने कस्टमर से, ठीक है। बिना एज के प्रूफ के आप उन्हें लाइफ इंश्योरेंस की पॉलिसी इशू नहीं कर सकते। उसके बाद नेक्स्ट है बिल्ड, ठीक है। यहाँ बिल्ड का मतलब क्या होता है, कहते हैं कि उसकी जो है ना बनावट वो कैसी है। बनावट का मतलब होता है कि उसकी हाइट कैसी है, ठीक है, उसका वेट कैसा है। अब देखिए कि अब आप बोलेंगे कि जो लाइफ इंश्योरेंस में, ठीक है, हाइट और वेट का क्या काम, लाइफ इंश्योरेंस में हाइट और वेट का बहुत काम है, ठीक है। जैसे कि आपको पता होता है ना कि अगर जो होता है, अगर हम आप निकालें तो कहते हैं आपको चार्ट भी कहीं कहीं हॉस्पिटल में गिवन होगा, ठीक है, वहाँ कहते हैं अगर आपको गिवन होता है कि इस एज के अकॉर्डिंग कहते हैं आपकी हाइट, आपकी जो वेट है वो इतना होना चाहिए, ठीक है। अगर आपकी हाइट और वेट अपने एज के अकॉर्डिंग ज़्यादा है या कम है, देन कहते हैं आपको कहते हैं डिसीजेस के चांसेस होते हैं। तो यही इन्होंने बोला है, there are standard of a weight according to maximum weight reveals the certain hidden diseases. कहते हैं कि स्टैंडर्ड जो है वो फिक्स है, ठीक है, कहते हैं उसी उसी के अकॉर्डिंग ही हम देखें तो अगर आपका वेट ज़्यादा है देन वहां से भी कहते हैं आपको डिसीजेस का चांस होता है, ठीक है। Again relationship between a height and weight कहते हैं बेसिक जो मेन कहते हैं इंपॉर्टेंट एक फैक्टर है, ठीक है, जो कहते हैं आपके लाइफ इंश्योरेंस में काम आता है, ठीक है। अगर आपका वेट ज़्यादा है, ठीक है, ओवर वेट है, वो भी काफ़ी डेंजरस है, ठीक है, और अंडर वेट है तो वो भी काफ़ी डेंजरस है। उसके बाद नेक्स्ट है फिजिकल कंडीशन, ठीक है। फिजिकल कंडीशन की बात की जाए तो यहाँ पे कहते हैं सिंपल आपके जो फिजिकल पार्ट्स होते हैं ना, बॉडी पार्ट, उनकी बात की जाती है, जैसे कि हार्ट हो गया, ठीक है, आपके लंग्स हो गए, ठीक है, आपकी किडनीज हो गई, नर्वस सिस्टम हो गया, ठीक है। तो आपको कहते हैं जो फिजिकल जो पार्ट है, ठीक है, फिजिकल जो आपका बॉडी बॉडी स्ट्रक्चर है, कहते हैं उनमें किसी भी तरह की, ठीक है, कोई, कोई प्रॉब्लम तो नहीं है। उसके बाद नेक्स्ट है पर्सनल हिस्ट्री, ठीक है। सिंपल कहते हैं अगर हम बात करें लाइफ इंश्योरेंस की तो वहाँ हम एक कस्टमर की पर्सनल हिस्ट्री को भी जानते हैं और पर्सनल हिस्ट्री में कहते हैं आगे ये सभी फैक्टर्स आते हैं, जैसे कि फर्स्ट है हेल्थ का रिकॉर्ड, ठीक है, कि हेल्थ का जो आपका पिछला वाला जो है ना हेल्थ का रिकॉर्ड, पास्ट हेल्थ रिकॉर्ड कहते हैं वो भी आपका आपका काफ़ी मेन इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट माना जाता है, ठीक है, क्योंकि वहीं से पता लगता है हमें इंश्योरेंस कंपनी को कि एक कस्टमर के, ठीक है, पहले एक कस्टमर के जो एक कस्टमर को कहते हैं पहले कितनी डिसीजेस थी, ठीक है, और वो जो डिसीज पहले थी वो उसे सेम डिसीज अब है कि नहीं है, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट है पास्ट वाली हैबिट। अगेन पास्ट हैबिट से भी काफ़ी पता लग सकता है हमें एक इंश्योरेबल अपना वो क्लाइंट के बारे में कि वो पहला कहते हैं उससे कोई भी ऐसी डेंजरस बीमारी तो नहीं थी, ठीक है, जिसका इम्पैक्ट अभी तक उसके हेल्थ पे हो, ठीक है, जैसे कि अल्कोहल हो गया, ड्रग्स हो गया, कि पहले कोई वो ड्रग्स या अल्कोहल को, ठीक है, यूज़ तो नहीं करता था, एंड अगर वो पहले यूज़ करता था तो अब उसने यूज़ किया कम की उसका जो यूज़ है, ठीक है, उसको बंद किया है कि नहीं किया, ठीक है।
उसके बाद है हिस्ट्री ऑफ ऑक्यूपेशन, अगेन वही कि यहाँ पे हम जो है हिस्ट्री है, ठीक है, जो ऑक्यूपेशन है, जो कस्टमर का जितना भी ऑक्यूपेशन होता है, ठीक है, जो भी काम है उसका, उसकी हिस्ट्री ली जाती है। बट यहाँ पे क्यों ली जाती है, जैसे कि कई जगह पे ना जो ऑक्यूपेशन ही ऐसे होते हैं, ठीक है, जहाँ पे कहते हैं वो हमारी हेल्थ को इफेक्ट करते हैं। जैसे कि अगर आप किसी फैक्ट्री में काम करते हो, ठीक है, तो वहाँ फैक्ट्री से तो वहाँ कहते हैं फैक्ट्री से जो कहते हैं धुआँ निकलता है, ठीक है, वो कहते हैं काफ़ी डेंजरस डेंजरस होता है आपकी लंग्स के लिए। या आप कहीं किसी केमिकल लैब में काम करते हो, ठीक है, तो वहाँ ऐसे केमिकल यूज होते हैं जो कहते हैं नॉर्मल एक इंसान के लिए काफ़ी डेंजरस होते हैं, ठीक है, तो वहाँ पे आपको ऑक्यूपेशन की जानकारी भी देनी होती है। उसके बाद नेक्स्ट है इंश्योरेंस हिस्ट्री, कि आपने पहला कोई इंश्योरेंस करवाया है कि नहीं करवाया है, ठीक है। यहाँ पे कहते हैं अगर आपने पहला इंश्योरेंस करवाया है, ठीक है, तो अगर वो वाला इंश्योरेंस, ठीक है, रिफ्यूज हो गया है किसी भी वजह से, ठीक है, कि आपने मतलब पहले कहीं इंश्योरेंस की एप्लीकेशन दी थी और वहाँ उन्होंने रिफ्यूज कर दिया, तो कहते हैं वो भी कहते हैं काफी सस्पिशियस होता है, सस्पिशियस फैक्टर है, ठीक है, एक इंश्योरेंस कंपनी के लिए। बट अगेन कहते हैं अगर पहले आपने इंश्योरेंस करवाया, ठीक है, या अब आप या आप पहले से कहते हैं इंश्योर्ड हो, देन उस केस में भी कहते हैं आपका काफी सस्पिशियस फैक्टर होता है कि अगर आप पहले से इंश्योरेंस आपने की है, देन आप कहते हैं आप अपनी सेम इंश्योरेंस क्यों करवा रहे हो बार बार। उसके बाद नेक्स्ट है फैमिली हिस्ट्री। यहाँ पे सिंपल कहते हैं हेल्थ हैबिट, ठीक है, ऑक्यूपेशन, इंश्योरेंस, आपके जितने भी फैमिली मेंबर्स हैं, ठीक है, जितने भी पेरेंट्स हैं, ब्रदर सिस्टर हैं, ठीक है, उन सभी की फैमिली हिस्ट्री देखी जाती है, ठीक है। नॉर्मल यहाँ पे यही देखा जाता है कि आपके कितने बंदे हैं उनकी इंश्योरेंस हुई, हुई, हुई है, ठीक है, नहीं उनकी कितनी इंश्योरेंस हुई कि नहीं हुई है, ठीक है। उसके बाद ऐसे उनके उसके बाद देखा जाता है कि उन्हें कोई ऐसी हैबिट नहीं है, ठीक है, जिनसे जिनका जो इफेक्ट है कहते हैं वो आपको हो रहा है, ठीक है, जो स्प्रेड ओवर हो सकती है आपके ऊपर भी। उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट है ऑक्यूपेशन, ठीक है। ऑक्यूपेशन की बात की जाए तो कहते हैं जब हम किसी भी पर्सन का ऑक्यूपेशन देखते हैं तो कहते हैं वहाँ हम नीचे ये वाले फैक्टर्स को देखते हैं। सबसे पहले नेचर ऑफ वर्क कि उसका जो वर्क है वो उस, वो कौन सी नेचर का है, ठीक है। उसके बाद कहते हैं अगर वो जो वर्क है, ठीक है, उसमें कोई ऐसा वर्क तो नहीं है, ठीक है, कहते हैं जिसमें आपकी जो मॉरल वैल्यू है, ठीक है, वो ही कहते हैं नष्ट हो जाती है, वही कहते हैं डाउन हो जाती है। जैसे कि वो कहते हैं अपने काम में ड्रिंक करता है, ठीक है, जो ड्रग्स लेता है, ये सब चीज़ें, ठीक है। आपके ऑक्यूपेशन में कोई भी केमिकल इफेक्ट तो नहीं है, ठीक है, जो काफ़ी डेंजरस है आपकी हेल्थ के लिए। कोई भी डस्टी एरिया तो नहीं है जिससे कहते हैं आपको काफ़ी अनहेल्थी कहते हैं इन्वायरमेंट मिलता है। उसके बाद कहते हैं excessive mental health, sorry excessive mental and nervous strain, ठीक है, कि आपको कोई भी मानसिक या शारीरिक तनाव तो नहीं मिलता अपने उसके काम से, तो ये सभी चीज़ें ऑक्यूपेशन में देखी जाती हैं। उसके बाद है रेजिडेंस, ठीक है, आपका जो लोकेलिटी है, ठीक है, वो कहाँ पे है, ठीक है। जैसे कि यहाँ बताया है कि the risk will be less, risk कम होगा कहाँ पे, कहते हैं जहाँ आपकी आपका जो एरिया है, कहते हैं वो उसका क्लाइमेट अच्छा होगा, ठीक है। जैसे कि अगर आपका क्लाइमेट ही अच्छा नहीं है, ठीक है, जहाँ पे आप रहते हो, तो डेफिनेटली कहते हैं आपके जो चांसेस हैं डिसीज के वो काफ़ी इंक्रीज हो जाते हैं। उसके बाद नेक्स्ट है प्रेजेंट हैबिट। अगेन पहले हमने डिस्कस किया था पास्ट वाली हैबिट, ठीक है, अब हम डिस्कस करेंगे प्रेजेंट, ठीक है, कि पहले वाली जो हैबिट है, ठीक है, वो है कि नहीं है, ठीक है, उन, उनसे आपको क्या इफेक्ट पड़ा था, और प्रेजेंट आज अब की बात करें तो अब आपके पास कहते हैं कौन सी हैबिट है, ठीक है, उनका क्या इफेक्ट पड़ता है आपकी हेल्थ पे। उसके बाद अगेन मॉडल्स की बात की जाए, यहाँ मॉडल का मतलब होता है कि जो इंश्योरेंस जिसने करवाया, ठीक है, उसने कोई कहता है डिसऑनर पर्सन तो नहीं कहते, उसने कोई भी तरह की जानकारी, कोई भी तरह की इन्फॉर्मेशन हमसे कहते हैं हाइड तो नहीं की गई है। जैसे कि यहाँ लिखा भी है insurance is not generally Given to bankrupt और रेपुटेड डिसऑनर पर्सन की जो इंश्योरेंस है कभी भी कहते हैं बैंकरप्ट को या किसी भी कहते हैं डिसऑनर पर्सन को नहीं दी जाती, ठीक है। तो इसका मतलब हमें अच्छे से जांच पड़ताल करनी होती है कि वो जो पर्सन है जो उसने अप्लाई किया, ठीक है, वो पर्सन कहते हैं अच्छे से उसने अपनी आगे प्रीमियम पे कर सकता है कि नहीं पे कर सकता, ठीक है, वो होनेस्ट है कि नहीं है कि उसने जस्ट ऐसे हमें हमारे से फ्रॉड कमिट करने के लिए ही इंश्योरेंस कंपनी को अप्लाई किया है। उसके बाद आपको बोला भी कहते हैं कि जो फिजिकल हैजर्ड होता है ना, जो कहते हैं फिजिकल जो होते हैं, ठीक है, हैजर्ड्स, वो कहते हैं आपकी अप्रोच के काफ़ी बियॉन्ड होते हैं। जैसे, जैसे कि फिजिकल की बात की जाए कि जो उसकी डिसीजन होती है, ठीक है, जो उसकी हेल्थ कंडीशन है, ठीक है, वो तो आगे तो आप नहीं एस्टिमेट एस्टिमेट तो मतलब आप कर सकते हो, बट उनके कहते हैं कोई फाइनल रिजल्ट जो है वो आप नहीं निकाल सकते, ठीक है। क्या पता उसको आज कोई फीवर नहीं है, कि आज कोई डिसीज नहीं है, ठीक है, आपके क्लाइंट को, बट आगे इन फ्यूचर आप उसको डिसीज हो जाए, ठीक है। बट कहते हैं जो आपकी मॉरल हैजर्ड होती है, ठीक है, जो आपकी मॉरल वैल्यू होती है वो आपको पता लग जाती है किसी भी कस्टमर की, बट वो कैसे पता लगती है, उसकी रेपुटेशन से, ठीक है, उसकी जो फेयरनेस है डीलिंग है कि उसने मतलब अपना प्रीमियम पे किया है कि नहीं किया, ये सभी चीज़ों से कहते हैं आप उसकी मॉरल वैल्यू को देख सकते हैं। उसके बाद है रेस एंड नेशनैलिटी, अगेन वही कि उनकी जो नेशनैलिटी है वो कहाँ पे है, ठीक है। जैसे कि हमने पहले डिस्कस किया था कि जो मोर्टेलिटी होती है, कहते हैं वो उसका जो रेट होता है, मोर्टेलिटी का रेट होता है, वो कहते हैं डिफर होता है race to race and national national wise, ठीक है, कि हर एक जो नेशन है, ठीक है, जो कंट्री वाइज है, हर एक कंट्री वाइज की अगर बात करें तो हम उसके जो डेथ रेट होती है, जो उसकी बर्थ रेट होती है, उनकी कंट्री वाइज अलग अलग होती है, ठीक है। तो हमने वही चीज़ देखनी है, उसकी रेस कौन सी और उसकी नेशनैलिटी कौन सी है, ठीक है, बंदा यहाँ का है, ठीक है, कि बंदा बाहर का है, ठीक है। उसके बाद बात की जाए इकोनॉमिक स्टेटस की, ठीक है। इकोनॉमिक स्टेटस का सिंपली जैसे कि उनकी इनकम, ठीक है, कि जो व्यक्ति है, ठीक है, जिसने अप्लाई किया उसकी इनकम कितनी है, ठीक है, अगर उसकी इनकम नहीं है, ठीक है, तो जो सोर्स ऑफ इनकम है, ठीक है, वो उसको उसका खुद का है, ठीक है, उसका बिजनेस कैसा है, कि जो भी उसकी इकोनॉमिक है ना, जहाँ से भी पैसा रेस होता है, ठीक है, वो सभी हमने फैक्टर्स यहाँ पे देखने हैं, ठीक है, कि उसकी पुश्तैनी जमीन कितनी है, ये सभी चीज़ें हमने यहाँ पे देखनी होती है, ताकि आगे जाके, ठीक है, इन अ केस कि अगर उसने प्रीमियम नहीं पे किया, ठीक है, या वो अपनी पॉलिसी को कुछ भी मतलब कि लैप्स कर जाती है उसकी पॉलिसी, देन हमारी इंश्योरेंस कंपनी को किसी भी तरह का लॉस ना हो जाए। उसके बाद लास्ट है आपका प्लान ऑफ इंश्योरेंस। सिंपली कहते हैं अलग अलग प्लान के अकॉर्डिंग ना कहते हैं अलग अलग रिस्क होते हैं, जैसे कि कहते हैं कुछ प्लान ऐसे होते हैं जिनमें कहते हैं रिस्क कम होता है, ठीक है, एंड कुछ प्लान ऐसे होते हैं जिनमें कहते हैं रिस्क का जो लेवल है वो काफी हाई होता है। तो ये कहते हैं आपकी प्लान ऑफ इंश्योरेंस पॉलिसी पे डिपेंड करता है कि आपका इंश्योरेंस का जो प्लान है ना वो कैसा है, ठीक है, वो वो जो इंश्योरेंस का प्लान है वो किस एज को के लिए है, किस स्पेसिफिक प्रीमियम के लिए, सभी चीजें, ठीक है।